नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं Fantasy Winning 11 YouTube channel पर। और हमेशा की तरह आशा यही है कि आपके चेहरे पर मुस्कान होगी। आज हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं बोलोग्ना और crs दोनों ही टीमों के बीच खेले जाने वाले दिन के आखिरी t10 मुकाबले को। दोस्तों टूर्नामेंट का ये मुकाबला नंबर 22 होने वाला है। दोनों ही टीमों की सबसे पहले यदि बात करें तो दोनों ही टीमों ने अब तक पाँच-पाँच मुकाबले खेले हैं और दोनों ही टीमों ने चार-चार मुकाबले जीते हैं। एक-एक मुकाबले में दोनों ही टीमें को हार मिली है। यानी यहाँ से देखें तो दोनों ही टीमें एकदम समान हमको दिखने वाली है। लेकिन यदि बात करें दोनों ही टीमों के कंपैरिजन की, दोस्तों बोलोग्ना का जो Batting order है वो लगभग समान Batting order है, यानी अभी तक इन्होंने अपने Batting order में किसी प्रकार के परिवर्तन नहीं किए हैं। लेकिन यदि बात करें crs team के बल्लेबाजों के बारे में, दोस्तों ये टीम शुरुआत के टॉप ऑर्डर के तीन बल्लेबाज तो सेम रहते हैं, लेकिन इसके बाद आने वाले बल्लेबाजों में काफ़ी फेरबदल ये टीम करती है। इसका मतलब दोस्तों यही है कि आज की इस वीडियो में हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है कि हम किस प्रकार से इनके Batting order को समझते हैं। और बात करें दोनों ही टीमों की बॉलिंग की, तो बोलोग्ना के दोस्तों बॉलिंग लगभग एवरेज बॉलिंग है और वहीं crs की बॉलिंग की बात करें दोस्तों टॉप लेवल की बॉलिंग आपको देखने मिलने वाली है। यानी अगर दोनों ही दोनों ही टीमों के विकेट गिरने की तुलना की जाए तो बोलोग्ना के विकेट काफ़ी ज़्यादा गिरेंगे, वहीं crs के विकेट गिरने की संभावना काफ़ी कम रहने वाली है। अब ऐसे में दोस्तों टॉस हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो चलते हैं सीधी दोस्तों और बात करते हैं सबसे पहले अपन वेन्यू के बारे में। तो ओवल रेस्टिंग नानो में सारे ही मुकाबले खेले जा रहे हैं और आज का मुकाबला भी यहीं पर खेला जाएगा। पिच बिहेवियर के बारे में बात करें दोस्तों तो एकदम बैलेंसिंग विकेट आपको दिखने वाला है, क्योंकि जो भी ये पूरे मुकाबले होते हैं दोस्तों एक आर्टिफिशियल विकेट के ऊपर होते हैं, यानी मैट के ऊपर ये टूर्नामेंट के मुकाबले करवाए जाते हैं। ऐसे में बल्लेबाजों को काफ़ी मदद यहाँ से मिलती है। और दोस्तों बात करें तो 80 से लेकर 100 के बीच में हमें आज का स्कोर दिखने वाला है। और यदि crs की टीम पहले बल्लेबाजी करती है दोस्तों तो अंतर हमको 10 से 15 रनों का ही दिखने वाला है। दोस्तों अभी तक यदि बात करें 17 मुकाबले यहाँ पर खेले जा चुके हैं, इनमें पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने 11 और बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने 6 मुकाबले जीते हैं। यूँ तो दोस्तों टॉस का किसी प्रकार से कोई भी प्रभाव पिच पर नहीं पड़ता है, लेकिन फिर भी यदि आंकड़ों की माने तो टॉस जीतने वाला बल्लेबाज टॉस जीतने वाला कप्तान पहले बल्लेबाजी का यहाँ पर फैसला लेने वाला है। दोनों ही टीमों के अभी तक हेड टू हेड मुकाबले नहीं हुए हैं, लेकिन यदि बात करें अब दोनों ही टीमों के स्कोर्स पर दोस्तों ये सेक्शन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस सेक्शन को आप बड़े ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले यदि बात करें बोलोग्ना के बारे में दोस्तों तो पहले बल्लेबाजी करते हुए 124 रन बनाए 6 विकेट के नुकसान पर, और सामने वाली टीम को 108 रन इन्होंने बनाने दिए। यानी बात करें तो 7 ही विकेट यहाँ पर गिरे हैं, काफ़ी कम अंतर से इन्होंने ये मुकाबले को जीता है। इसके अलावा दोस्तों बात करें पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम संतानवे और दोस्तों छियानवे, यानी यहाँ पर पाँच विकेट से ये टीम हार गई थी। इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं दस विकेट से ये टीम जीतने में कामयाब रही है। लेकिन सामने वाली टीम के दोस्तों विकेटों की बात करें तो चार ही विकेट गिरा पाए, यानी ओवरऑल यदि अपन नज़र डालें तो वोल्गना के बॉलर ज़्यादा से ज़्यादा चार से पाँच विकेट ही गिरा पाते हैं एवरेज विकेटों की बात करें तो। वहीं अगर आप कंपेयर करें अपन सीआरएस टीम के सामने तो दोस्तों सीआरएस की टीम काफ़ी ज़्यादा विकेट गिराती है। आप देख सकते हैं पहले मुकाबले में दस विकेट, दूसरे मुकाबले में दस विकेट, इसके बाद दोस्तों छः विकेट टीम के गिराए हैं, आठ विकेट गिराए हैं, इसके बाद छः विकेट टीम के लिए गिराए हैं। यानी यहाँ से बात करें तो सीआरएस की बॉलिंग पर आपको विशेष ध्यान देना है और दोस्तों ग्रैंड लीग में आपको इसी प्रकार से टीम तैयार कर कर चलना है। अब दोस्तों फाइनल अपडेट हम आपको TELEGRAM CHANNEL पर प्रोवाइड कराते हैं। TELEGRAM CHANNEL से यदि आप नहीं जुड़े हैं तो डिस्क्रिप्शन में इसका आपको लिंक मिल जाएगा, बड़ी आसानी से आप वहां से हमसे जुड़ जाएंगे। वीडियो को दोस्तों लास्ट तक देखिएगा, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा आपको हमारी वीडियो कैसी लगी है। चैनल पर पहली बार विजिट हुए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना इसलिए ना भूलें क्योंकि दोस्तों हमारा सबसे ज़्यादा फोकस t10 cricket पर ही रहता है। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले वोल्गोना टीम के साथ में। दोस्तों उमर गुज्जर लगातार टीम के लिए ओपन कर रहे हैं, इनका साथ निभाने आते हैं, कभी मलिक सरफराज आते हैं दोस्तों तो कभी राशिद मोहम्मद आते हैं, यानी ये तीनों ही बल्लेबाज लगातार टीम के लिए ओपन कर रहे हैं। ऐसे में उमर गुज्जर लगातार ओपन कर कर दे रहे हैं और दोस्तों लगातार बड़े बड़े स्कोर ये प्लेयर कर रहा है। पचास, पच्चीस, तिरपन और चालीस, चालीस के दो बार स्कोर ये कर चुके हैं। सबसे अच्छी बात दो ओवर भी ये कंप्लीट करते हैं और ऐसे में विकेट भी निकाल कर दे रहे हैं। यानी ये दोनों ही टीमों में सबसे शानदार कैप्टन और वाइस कैप्टन की भूमिका ये प्लेयर हमारे लिए निभाने वाला है। वहीं अगर बात करें मलिक सरफराज के बारे में दोस्तों तो अभी तक इनके बल्ले से ज़्यादा बड़ा स्कोर तो नहीं हुआ है, लेकिन इस टूर्नामेंट से पहले अट्ठाईस के एवरेज को इन्होंने मेंटेन किया है। यानी सिर्फ और सिर्फ आप इसको ग्रैंड लीग में ट्राई कर कर चल सकते हैं, हेड टू हेड स्मॉल लीगों से अभी आप इनको ड्रॉप कर कर चलें। वहीं दोस्तों बात करें यदि इंपॉर्टेंट प्लेयर राशिद मोहम्मद के बारे में दोस्तों तीसरे और दूसरे यानी कि ओपन और फर्स्ट डाउन ये बल्लेबाज आपको बैटिंग करते हुए दिखने वाला है। पहले तीनों मुकाबलों में इनके बल्ले से शानदार रन रहे हैं और पिछले दोनों मुकाबलों में भी इनके बल्ले से रन रहे हैं, लेकिन पिछले दोनों मुकाबलों में इन्होंने बॉलिंग भी की है और एक एक विकेट टीम के लिए निकाल कर दिए हैं। यानी ये प्लेयर हमारे लिए और भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसलिए इसे हम अपनी टीम में शामिल कर कर चलने वाले हैं। वहीं अगर बात करें तसीन मुस्तफ़ा के बारे में दोस्तों तो लगातार स्कोर कर रहे हैं। दोस्तों यो जो आपको जो बीच का मुकाबला दिख रहा है इसमें एक मुकाबले में टीम नौ विकेट से जीती है, इसलिए इस मुकाबले में इनकी बैटिंग नहीं आई है। बाकी एक मुकाबले को छोड़ दें तो लगातार ये बल्लेबाज स्कोर कर रहा है, इसलिए इस प्लेयर को हम अपनी टीम में जगह जरूर देने वाले हैं। बात करेंगे ऑलराउंडर मोहम्मद अदनान के बारे में तो लगातार दो ओवर ये प्लेयर कंप्लीट कर रहा है और दोस्तों विकेट भी टीम के लिए निकाल रहा है। ये प्लेयर भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। हालांकि बल्लेबाजी में ज़्यादा स्कोर नहीं है, फिर भी बॉलिंग के लिहाज से हम इसे अपनी टीम में शामिल कर कर चलने वाले हैं। दोस्तों हरून चीमा को यदि प्लेइंग मिलती है तो निश्चित तौर पर आपको इस प्लेयर को अपनी टीम में शामिल करना है, क्योंकि ये प्लेयर ऐसा है जो दो ओवर लगातार कंप्लीट कर रहा है और तीन विकेट तीन मुकाबलों में अभी तक अपनी टीम के लिए निकाल कर दे चुका है। इसके अलावा दोस्तों फैजान नज़र पिछले मुकाबले के हीरो ये प्लेयर रहे थे, दो ओवर फेंकने के बाद चार विकेट टीम के लिए निकाले हैं और इसके पहले भी दोस्तों दो और एक विकेट टीम के लिए निकाल कर दे चुके हैं। यानी ये प्लेयर ऐसा है जिसे आप कंप्लीट दो ओवर फेंकवा सकते हैं, यानी शानदार दोस्तों ये बॉलर रहने वाला है। निश्चित तौर पर आपको टीम में शामिल कर कर चलना है। बाकी दोस्तों हरदीप सिंह को आप ड्रॉप कर कर चल सकते हैं। कायर अबुल दोस्तों यदि प्लेइंग मिलती है निश्चित तौर पर आपको टीम में शामिल करना है, क्योंकि दो ओवर कंप्लीट करने के साथ दोस्तों ये आपको विकेट भी निकाल कर देने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अपन बसीम शहजाद के बारे में। बसीम शहजाद ने तीन मुकाबले नहीं खेले हैं, दो मुकाबले खेले हैं और तीन विकेट टीम के लिए निकाले हैं। ये भी दोस्तों दो ओवर कंप्लीट कर कर देने वाले हैं, यानी दोस्तों फाइनल playing 11 आ जाएगा। इसके बाद जो हम टीम देने वाले हैं वो शानदार टीम आपके लिए मिलने वाली है दोस्तों। उसमें क्लियर हो जाएगा कि किसे प्लेइंग मिल रही है और कौन सा ऐसा बॉलर है जो दो ओवर कंप्लीट कर कर दे रहा है। अभी दोस्तों एच मोहम्मद देख सकते हैं, पिछले तीनों मुकाबलों में इन्होंने बॉलिंग भी की है और चार विकेट टीम के लिए निकाल कर इन्होंने दिए हैं। अब दोस्तों कोई यदि बेंच स्ट्रेंथ से टीम में शामिल होता है तो इसकी जानकारी हम आपको TELEGRAM CHANNEL पर प्रोवाइड कराने वाले हैं। दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं crs team के बारे में। सबसे पहले crs team के अपन यदि बॉलर्स पर नजर डालें दोस्तों, क्योंकि बॉलर्स आज के मुकाबले में हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, तो नीचे से अपन शुरुआत करते हैं दोस्तों। हर कमाल को यहाँ से ड्रॉप करिएगा। अब बात करें दोस्तों नारायण हैदर के बारे में। दोस्तों नारायण हैदर ने तीन ही मुकाबले खेले हैं और अपनी टीम के लिए तीन विकेट निकाल कर दिए हैं। दोस्तों शानदार ये बॉलर है, इसका इकोनॉमी काफ़ी अच्छा रहता है, इसलिए इस प्लेयर को आप टीम में जरूर शामिल करें। वहीं हसीब खान दोस्तों ये आपको ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन बनाने वाला ये प्लेयर है, क्योंकि दोस्तों जब भी विकेट निकालता है तो निश्चित तौर पर बड़े विकेट निकालता है, ज़्यादा विकेट निकाल कर देता है। तो ये प्लेयर आपके लिए दोस्तों शानदार पिक रहने वाला है। वहीं अगर बात करें लवप्रीत सिंह के बारे में तो इस प्लेयर को आप ड्रॉप कर कर चलें, खासतौर पर हेड टू हेड स्मॉल लीगों में, लेकिन आप लेना चाहते हैं तो आप तभी इन्हें टीम में शामिल करें जब आप दोस्तों ज़्यादा टीमें बनाते हैं, क्योंकि आप देख सकते हैं किसी मुकाबले में बैटिंग करते हैं तो किसी मुकाबले में ये बॉलिंग कर रहे हैं, यानी इनका कोई भी फिक्स काम नहीं है दोस्तों, सेफ प्लेयर ये बिल्कुल भी नहीं है। अब बात करें सुखपाल सिंह के बारे में दोस्तों, ये आपको ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन का मटेरियल है, क्योंकि दोस्तों दो ओवर कंप्लीट कर रहे हैं और पिछले तीनों मुकाबलों में विकेट भी निकाल कर इन्होंने दिए हैं और एक मुकाबले में दो विकेट पहले मुकाबले में निकाल कर दिए थे, यानी जब भी ये विकेट निकालते हैं दोस्तों दो से तीन विकेट निकाल रहे हैं। ऐसे में आज आपके लिए ये प्लेयर और भी इंपॉर्टेंट होने वाला है। दीपेन शेखावत दोस्तों थोड़ा नीचे बैटिंग करने आते हैं, लेकिन बात करें बॉलिंग की तो दोस्तों एक पिछले मुकाबले में एक विकेट, इसके पहले दोस्तों एक विकेट निकाल कर दिया। यदि दोस्तों मैच फंसता है या पॉइंट अपने फंसते हैं तो ऐसे में इसको आप ड्रॉप कर कर चल सकते हैं। अब ऊपर से बात करते हैं दोस्तों, यानी कि रा, राजमणि संधू ओपन करने वाले हैं, अब्दुल रहमान ओपन करने वाले हैं और दोनों ही प्लेयर रन बनाने के साथ साथ दोस्तों।
अच्छे पॉइंट आपको निकाल कर देने वाले हैं। दोस्तों रजमाई संधू शानदार वाइस कैप्टन की भूमिका में आज आपको दिखने वाला है, क्योंकि कैप्टन हम ऊपर वाले प्लेयर को बनाने वाले हैं। अब्दुल रहमान की बात करें तो लगातार टीम के लिए स्कोर कर रहा है दोस्तों, किसी भी मुकाबले में ये आपको बड़ा स्कोर कर कर देने वाला है, लेकिन एवरेज स्कोर तो निश्चित तौर पर अभी करके दे ही रहा है। अब बात करें बाबर हुसैन के बारे में तो ये प्लेयर दोस्तों आप ड्रॉप कर कर चलें, क्योंकि बड़े स्कोर अभी तक ये नहीं कर रहे हैं और दोस्तों यदि इनको लेंगे तो हम ऑलराउंडर प्लेयरों को अपनी टीम में शामिल कर कर नहीं चल पाएंगे। अब बात करें नासिर जमन के नासिर रमजान के बारे में दोस्तों विकेट कीपर ये बल्लेबाज है, आप इन्हें अपनी टीम में शामिल कर कर चल सकते हैं। अतीक और रहमान को दोस्तों आप ड्रॉप कर कर चलें, क्योंकि Batting order थोड़ा इनका नीचे आता है और पुराना इनका एवरेज भी काफ़ी कम है। पहले ये प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट होता था, लेकिन दोस्तों क्या करें, अब जहाँ अब यह बॉलिंग नहीं कर रहा है, पहले दोस्तों ये बॉलिंग कर कर दे रहे थे, तो इसलिए इस प्लेयर को हेड टू हेड स्मॉल लीगों से आप ड्रॉप कर कर चल सकते हैं। बात करें सुखराज सिंह के बारे में, निश्चित तौर पर दोस्तों ग्रैंड लीग का ये प्लेयर है, ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर कर आप चल सकते हैं। दो दो ओवर फेंके हैं और तीन विकेट टीम के लिए निकाल कर इन्होंने दिए हैं। बाकी दीपन शेखावत की बात कर ली है, महमूद जावेद को आप ड्रॉप कर कर चल सकते हैं। फाइनल अपडेट के लिए आपको TELEGRAM CHANNEL पर आना है दोस्तों। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक अवश्य करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।